दुनिया को अलविदा कह चुके हैं। महाभारत के ये कलाकार अब नहीं रहे। महाभारत के नौ एक्टर। दूरदर्शन टीवी चैनल पर प्रसारित होने वाला br Chopra द्वारा निर्देशित महाभारत ने जो कामयाबी हासिल की है, आज तक उतनी कामयाबी कोई दूसरा सीरियल हासिल नहीं कर पाया है। उस समय जिनके घर पर टीवी हुआ करता था, वहां पड़ोसियों की भीड़ लग जाया करती थी। महाभारत से लोगों को इतना लगाव था कि वो इसका एक भी एपिसोड मिस नहीं करते थे। आज से 35 साल पहले जब महाभारत शुरू हुआ तो शायद br Chopra को अंदाजा भी नहीं रहा होगा कि आने वाले दिनों में यह सीरियल इतिहास रचने वाला है। हालांकि वर्तमान समय में इस सीरियल में काम कर चुके नौ कलाकारों की मृत्यु हो चुकी है। आइए आपको इनके बारे में बताते हैं कि वह नौ कलाकार कौन हैं। जय श्री कृष्णा मित्रों, Biography with RPD YouTube channel पर आपका स्वागत है। कृपया वीडियो को पूरा देखें, वीडियो को आधा अधूरा देखकर श्री कृष्णा भगवान को नाराज न करें। धर्मेश तिवारी ने महाभारत में कृपाचार्य का किरदार निभाया था।
इन्हें आशीर्वाद की क्या आवश्यकता है गुरुदेव, ये तो स्वयं ही भगवान के आशीर्वाद स्वरूप हैं।
धर्मेश तिवारी का जन्म 27 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को चंडीगढ़, भारत में हुआ था। बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि धर्मेश तिवारी की मृत्यु 6 अगस्त 2014 को तैंतीस वर्ष की उम्र में डायबिटीज की वजह से हो गई। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। मशहूर एक्टर गूफी पेंटल ने महाभारत धारावाहिक में शकुनी मामा का किरदार निभाया था।
मेरी इन दोनों सेनाओं ने तो दाव मार ही लिया था, परंतु द्रौपदी ने आकर सारा।
गूफी पेंटल का जन्म 4 अक्टूबर 1944 को पंजाब में हुआ था। पत्नी का नाम रेखा पेंटल है। जन्म तरन तारण, पंजाब, भारत में हुआ था। गूफी पेंटल अब इस दुनिया में नहीं रहे और उनका लंबी बीमारी के चलते हाल ही में 5 जून 2023 को 78 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। दारा सिंह रंधावा ने महाभारत में भी हनुमान का किरदार दारा सिंह ने निभाया था।
जय श्री राम।
दारा सिंह का जन्म 19 नवंबर 1928 को ग्राम रत्नगढ़, गुरदासपुर जिला पंजाब में हुआ था। दारा सिंह की मृत्यु 11 जुलाई 2012 को हार्ट अटैक आया था, जिसके बाद उन्हें कोकिलाबेन धीरूभाई अंबानी अस्पताल में एडमिट करवाया गया था। डॉक्टर्स ने बताया था कि उनका दिमाग में खून न पहुंचने की वजह से डैमेज हो गया है। 12 जुलाई 2012 को उन्होंने अपने मुंबई वाले घर में दम तोड़ डाच दिया था। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। दारा सिंह ने दो बार विवाह किया। इनकी पहली पत्नी बचनो कौर की मृत्यु उन्नीस सौ पैंसठ में हुई। इसके बाद उन्नीस सौ में इन्होंने दूसरा विवाह सुरजीत कौर के साथ किया। एक्टिंग के अलावा दारा सिंह डायरेक्टर भी थे। महाभारत में गोगा कपूर ने कंस की भूमिका निभाई थी।
अच्छा किया जो मुझे बता दिया। मैं देवकी और वसुदेव के किसी भी पुत्र को जन्म लेने ही नहीं दूंगा।
गोगा का जन्म 15 दिसंबर 1940 को गुजरांवाला, पाकिस्तान में हुआ था। गोगा कपूर बॉलीवुड के फेमस विलेंस में से एक थे। इन्होंने अमिताभ बच्चन की फिल्मों तूफान और अग्निपथ के साथ साथ कई और फिल्मों में विलेन का रोल निभाया था। साल 3 मार्च 2011 में 70 वर्ष की उम्र में गोगा कपूर ने लंबी बीमारी की वजह से दुनिया को अलविदा कह दिया। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। एक्टर राजेश विवेक ने महाभारत में वेद व्यास का किरदार निभाया था।
समझ लो राजन कि तेरह वर्ष तेरह वर्ष में समाप्त हो जाएंगे, इसलिए उस दिन को।
विवेक का जन्म 31 जनवरी उन्नीस सौ उनतालीस को उत्तर प्रदेश के जौनपुर में हुआ था। महाभारत के फेमस होने के बाद राजेश विवेक ने टीवी शो देवों के देव महादेव और फिल्में जैसी लगान, स्वदेश और जोधा अकबर आदि में काम किया था। साल 14 जनवरी 2016 को छियासठ साल की उम्र में हैदराबाद में एक फिल्म की शूटिंग के दौरान दिल का दौरा पड़ने से राजेश विवेक का निधन हो गया। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। वीरेंद्र राजदान ने महाभारत में विदुर का किरदार निभाया था।
इसलिए महाराज, यदि आप अपने किसी दूत को वहां भेजकर उन्हें यहां वापस बुलवा लें।
वीरेंद्र राजदान का जन्म 1950 में हुआ था। हालांकि उन्हें 1982 की फिल्म गांधी में मौलाना आजाद का किरदार निभाने के लिए जाना जाता था। उन्होंने बॉलीवुड फिल्म जंजीर, आजा मेरी जान आदि फिल्म काम किया था। वीरेंद्र राजदान की मृत्यु 13 जून 2003 को तिरपन वर्ष की उम्र में मुंबई में हो गई। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। सतीश कौल ने देवराज इंद्र का किरदार निभाया था।
कदाचित परमपिता ब्रह्मा के लिए तुम जैसा कोई और दानवीर बनाना संभव नहीं।
सतीश कौल का जन्म 8 सितंबर 1946 को कश्मीर, भारत में हुआ था। बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि सतीश कौल की मृत्यु 10 अप्रैल 2021 को 75 वर्ष की उम्र में हो गई। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। प्रवीण कुमार सोबती ने भीम का किरदार निभाया था।
पांडु पुत्र भीम तक रणभूमि में इस दुशासन की छाती चीर कर इसका लहू नहीं पी लूंगा।
प्रवीण कुमार सोबती का जन्म 6 दिसंबर 1947 को भारत के पंजाब के सरहाली कलान में हुआ था। बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है कि प्रवीण कुमार सोबती की मृत्यु 7 फरवरी 2022 को 74 वर्ष की उम्र में हो गई। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें।
जय सिया राम। महाभारत में नकुल का किरदार समीर चित्र ने निभाया था। वर्तमान में समीर चित्र की मृत्यु हो चुकी है। भगवान इनकी आत्मा को शांति प्रदान करें। जय सिया राम। नीतीश भारद्वाज ने महाभारत में भगवान श्री कृष्ण का किरदार निभाया था।
लोगों ने तुम्हारा अपमान किया है ना सखी, उन सब की पत्नियां उनके शवों पर विलाप करेंगी।
नीतीश भारद्वाज का जन्म 2 जून 1963 को महाराष्ट्र के मुंबई शहर में हुआ था। वर्तमान में नीतीश भारद्वाज का उम्र 60 साल है। इनकी दो शादियां हुई है, जिनका नाम मोनिशा पाटिल और स्मिता गेट है। जन्म स्थान मुंबई, महाराष्ट्र, भारत है। नीतीश भारद्वाज एक्टर, डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हैं। वह उन्नीस सौ सैंतालीस से लगातार फिल्मी दुनिया में एक्टिव हैं और मुंबई में ही रहते हैं। वह लोकसभा सांसद और जानवरों के डॉक्टर भी रह चुके हैं। महाभारत के अलावा विष्णु पुराण, गीता रहस्य, ramayan और अजब गजब घर जमाई जैसे सीरियल में काम कर चुके हैं। कृष्ण की भूमिका निभाकर 23 साल की उम्र में नीतीश भारद्वाज रातों रात स्टार बन गए। साल 2000 में इन्होंने br Chopra के एक और पौराणिक शो विष्णु पुराण में भगवान विष्णु और उनके विभिन्न अवतारों की भूमिका निभाई थी। मुकेश खन्ना ने महाभारत धारावाहिक में भीष्म पितामह का किरदार निभाया था।
गंधार कुमार शकुनी भी हस्तिनापुर ही की हो चुके हैं विदुर।
मुकेश खन्ना का जन्म 23 जून 1958 को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र पैंसठ साल है। मुकेश खन्ना जी भारतीय सिनेमा में एक अभिनेता और टीवी कलाकार रूप में काफी प्रसिद्ध है। इनको सबसे ज्यादा दूरदर्शन के पॉपुलर शो शक्तिमान और br Chopra द्वारा निर्मित महाभारत शो में भीष्म पितामह में मिला। महाभारत के भीष्म पितामह ने असल जिंदगी में भी शादी नहीं की है। अब क्या कर रहे हैं मुकेश खन्ना? आजकल जयपुर और आगरा में एक्टिंग स्कूल चलाते हैं। गजेंद्र चौहान ने महाभारत धारावाहिक में युधिष्ठिर का किरदार निभाया था।
अब मैं एक लाख अठारह हजार स्वर्ण मुद्राएं और अक्षय धन भंडार दांव पे लगाता हूँ।
गजेंद्र चौहान का जन्म 10 अक्टूबर 1956 में दिल्ली के एक मध्यम परिवार में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र छियासठ वर्ष है। पत्नी का नाम हबीबा रहमान है। जन्म स्थान दिल्ली, भारत। युधिष्ठिर के किरदार ने इन्हें रातों रात फेमस कर दिया। इसके बाद वो टीवी के साथ साथ फिल्मों में भी काम करने लगे। एक इंटरव्यू में गजेंद्र चौहान ने बताया था कि इस किरदार ने मेरे करियर पर इतना गहरा असर डाला कि गजेंद्र चौहान की असल छवि दबकर रह गई। जहां मैं जाता लोग मुझे युधिष्ठिर नाम से बुलाने लगते। पुनीत इस्सर ने महाभारत में दुर्योधन का पावरफुल किरदार निभाया था।
सारा संसार हमारी हंसी नहीं उड़ाएगा कि युवराज दुर्योधन ने सम्राट युधिष्ठिर को जीतने का अवसर ही नहीं दिया।
पुनीत इस्सर का जन्म 6 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को पंजाब के अमृतसर में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र तिरसठ साल है। पत्नी का नाम दीपाली है। जन्म स्थान अमृतसर, पंजाब, भारत। पुनीत इस्सर ने साल उन्नीस सौ तिरासी में अमिताभ बच्चन स्टारर कुली से बॉलीवुड में डेब्यू किया था। इस फिल्म के एक फाइट सीन के दौरान उन्होंने गलती से अमिताभ बच्चन के पसलियों में जोर का मुक्का मार दिया था, जिससे वो मरते मरते बचे थे। इसके बाद पुनीत को कई अच्छी फिल्मों से हाथ धोना पड़ रहा था। फिरोज खान ने महाभारत धारावाहिक में अर्जुन का किरदार निभाया था।
जब मेरे बाणों की वर्षा होगी तो अग्नि बरसेगी और वो अग्नि कुरुसेना और
फिरोज खान का जन्म 9 जनवरी 1964 को एक मुस्लिम परिवार में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र उन्नीस वर्ष है। पत्नी का नाम कश्मीरा खान है। जन्म स्थान मुंबई, महाराष्ट्र, भारत। महाभारत में अर्जुन का किरदार निभाने से वो इतने मशहूर हुए कि उन्होंने अपना नाम अर्जुन ही रख लिया। रूपा गांगुली ने महाभारत धारावाहिक में द्रौपदी का किरदार निभाया था।
और यदि बीच में ज्येष्ठ माता से मिल गई और उन्होंने तुमसे पूछा कि तुम क्या घसीटे लिए जा रहे हो, तो क्या कहोगे उन्हें?
रूपा गांगुली का जन्म 25 नवंबर 1966 में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र छप्पसी वर्ष है। पति का नाम ध्रुवो मुखर्जी है। जन्म स्थान कोलकाता, पश्चिम बंगाल, भारत। रूपा गांगुली साल 1986 से ही बॉलीवुड में सक्रिय थीं, लेकिन महाभारत में द्रौपदी के किरदार ने उन्हें रातों रात स्टार बना दिया था। इसके बाद उन्नीस सौ चौरानवे तक कई बॉलीवुड फिल्मों और टीवी धारावाहिकों में अपनी एक्टिंग के जलवे बिखेरे। रूपा 2015 में बीजेपी में शामिल हुई। इस वक्त वह संसद की उच्च सदन में सांसद हैं। गंधारी का किरदार रेणुका इसरानी ने निभाया था।
द्रौपदी का वस्त्र मेरे वस्त्र का भाग था, भरतवंश की मर्यादा के वस्त्र का भाग था।
रेणुका इसरानी का जन्म 8 नवंबर 1966 को जयपुर, राजस्थान में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र सत्तावन वर्ष है। रेणुका अब भी एक्टिंग में एक्टिव हैं। पंकज धीर ने महाभारत धारावाहिक में कर्ण का दमदार किरदार निभाया था।
वासुदेव जैसा सारथी और अर्जुन जैसा रथी, और ये सुंदर दृश्य महादेव के।
पंकज धीर का जन्म 9 नवंबर 1956 में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र सड़सठ साल है। पत्नी का नाम नीता धीर है। जन्मस्थान मुंबई, महाराष्ट्र, भारत। पंकज धीर अपनी शानदार एक्टिंग से कर्ण की भूमिका को इतना लोकप्रिय बनाया कि स्कूल की किताबों में कर्ण की जगह पंकज धीर की तस्वीर होती थी। यहां तक कि आज भी उनकी मूर्तियों को करनाल और बस्तर के मंदिरों में कर्ण के रूप में पूजा जाता है। विनोद कपूर ने महाभारत धारावाहिक में दुशासन का किरदार निभाया था।
चल, तुझे हमने जीत लिया है।
नारी की मर्यादा का आदर करना सीखो गांधारी पुत्र।
विनोद कपूर का जन्म 1 जून 1965 को मुंबई, भारत में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र अठावन वर्ष है।
इसके अलावा वो टीवी धारावाहिक ramayan और विष्णु पुराण में विभीषण की भूमिका के लिए भी जाने जाते हैं। सुरेंद्र पाल ने महाभारत धारावाहिक में द्रोणाचार्य का किरदार निभाया था।
कायर मित्र द्रुपद फिर भी अपने अहंकार के आकाश से नीचे नहीं उतरा।
सुरेंद्र पाल ने द्रोणाचार्य का भूमिका निभाया था। सुरेंद्र पाल का जन्म 25 सितंबर उन्नीस को लखनऊ, उत्तर प्रदेश में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र 70 वर्ष है। पत्नी का नाम बरखा शर्मा है। शक्तिमान में सम्राट किलविश और देवों के देव महादेव में दक्ष किरदारों के लिए भी जाने जाते हैं। सुरेंद्र पाल को हम पिछले कई दशकों से फिल्मों और टीवी धारावाहिकों में देखते आ रहे हैं। कंवरजीत पेंटल ने शिखंडी का किरदार निभाया था।
और इसका अर्थ ये है कि मेरे लक्ष्य की ओर जाने वाला मार्ग कदाचित यहीं से निकलता है।
कंवरजीत पेंटल का जन्म 22 अगस्त 1948 को पंजाब, भारत में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र 76 वर्ष है। पत्नी का नाम गीता दर्दल है। सुमीत राघवन ने सुदामा का किरदार निभाया था।
तो वो तुरंत सो जाएगा और इस समय सोना ठीक नहीं।
सुमीत राघवन का जन्म 22 अप्रैल 1971 को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र बावन वर्ष है। पत्नी का नाम चिन्मय सर्वेक्षण है। हरीश भिमानी ने अपने मधुर वॉइस से समय का किरदार निभाया था।
मैं समय हूं और आज महाभारत की अमर कथा सुनाने जा रहा हूं।
महाभारत में मैं समय हूं की वॉइस ओवर हरीश भिमानी जी ने की थी। हरीश भिमानी का जन्म 15 फरवरी 1946 को मुंबई, महाराष्ट्र में हुआ। वर्तमान में इनका उम्र सतसठ वर्ष है। पत्नी का नाम रेखा है। नाजनीन ने कुंती का किरदार निभाया था।
राजभवन में तो मेरे लिए बहुत जगह है दीदी, और मैं ये जानती भी हूँ, किंतु हस्तिनापुर के
नाजनीन का जन्म 23 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ को कोलकाता, पश्चिम बंगाल, भारत हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र पैंसठ वर्ष है। वर्षा उसगांवकर ने उत्तरा का किरदार निभाया था।
कीर्तिवान भव पुत्र।
सौभाग्यवती भव।
वर्षा उसगांवकर का जन्म 28 फरवरी 1968 में उसगांव, गोवा, भारत में हुआ। पति का नाम अजय शर्मा है। वर्तमान में इनका उम्र 25 वर्ष है। शरत सक्सेना ने कीचक का किरदार निभाया था।
मैं तुम्हारे गले में पड़ने के लिए व्याकुल हो रही हैं सैरंध्री।
शरत सक्सेना का जन्म 17 अगस्त 1950 को जबलपुर, मध्य प्रदेश, भारत में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र तिहत्तर वर्ष है। चन्ना रूपा रेल ने रुक्मणी का किरदार निभाया था।
राजकुमारी,
आप द्वारिका से यहाँ अकेले ही चले आए?
चन्ना रूपारेल का जन्म 17 मई 1971 को मुंबई, महाराष्ट्र, भारत में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र 62 वर्ष है। तारकेश चौहान ने पांडु का किरदार निभाया था।
हमें मित्रता बहुत अच्छी लगती है मद्र नरेश। विश्व में मित्रता के हाथ से अधिक सुंदर तो कुछ है ही नहीं।
तारकेश चौहान का जन्म जयपुर, राजस्थान, भारत में हुआ था। संजीव चित्रे ने सहदेव का किरदार दमदार तरीके से निभाया था। रोमा मानिक ने माद्री का किरदार निभाया था।
मुझे महारानी की सेवा में ले चलिए महाराज, वो ही निर्णय ले लें।
महाभारत में माद्री राजा पांडु की दूसरी रानी थी। उसके बेटे नकुल और सहदेव थे। शीला डेविड ने माता देवकी का किरदार निभाया था। प्रदीप राम सिंह रावत ने अश्वत्थामा का किरदार दमदार तरीके से निभाया था।
किंतु ये जाएगा फिर भी पांडवों की ही ओर।
प्रदीप राम सिंह रावत का जन्म 21 जनवरी 1922 को जबलपुर, मध्य प्रदेश, भारत में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र इकहत्तर वर्ष है। समीर राजदा ने राजा विराट का बेटा उत्तर का किरदार निभाया था। समीर राजदा का जन्म 20 अप्रैल 1963 को मुंबई, भारत में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र 60 वर्ष है। मयूर ने अभिमन्यु का किरदार निभाया था।
तुम्हारे केशों से तो मेरी सुभद्रा की सुगंध आ रही है, तो फिर तुम अभिमन्यु हो।
ये क्या किस?
मयूर का जन्म 1964 में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र उनतीस वर्ष है। करुणाकर पाठक ने शिशुपाल जी का किरदार निभाया था।
ये ये पितामह बन बैठे भीष्म तो सठिया गए। इनकी आजीवन ब्रह्मचर्य की प्रतिज्ञा भी ढोंग है, ढोंग।
ललित तिवारी ने संजय का किरदार निभाया था।
इस समय तो धृष्टद्युम्न और आचार्य द्रोण में युद्ध चल रहा है महाराज।
इन्होंने ही राजा धृतराष्ट्र को युद्ध का आंखों देखा हाल सुनाया था। इनके पास दूरदृष्टि की शक्ति थी। ललित तिवारी का जन्म 25 मार्च 1955 में हुआ था। दीप ढिल्लो ने जयद्रथ का किरदार निभाया था।
मुझ पर दया करो देवी, मुझ पर दया करो, मुझे मृत्युदंड स्वीकार है।
दंड।
दीप ढिल्लों का जन्म 12 जनवरी 1956 में हुआ था। वर्तमान में इनका उम्र 77 वर्ष है। सागर सालुंके ने बलराम का किरदार एकदम परफेक्ट तरीके से निभाया था।
शिशुपाल, यदि तू अब भी चुप न हुआ तो तेरी जीभ खींच लूंगा।
दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आप भी श्री कृष्ण के सच्चे भक्त हैं तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में जय श्री कृष्णा लिखना न भूलें। हे भगवान, महाभारत के मृत कलाकारों की आत्मा को शांति प्रदान करना और जो इस वीडियो को लास्ट तक देखे हैं उनके जीवन में हमेशा कृपा बनाए रखना। जय श्री कृष्णा।